बहुत सारे लोग इस धरती पर आते हैं, चले जाते हैं, पर उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो यहाँ पर आने वाली जनरेशन के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बन जाते हैं। उन्हीं में से एक थे Atal Bihari Vajpayee जी। ये सबके बहुत ही प्रिय प्राइम मिनिस्टर आप लोग बोल सकते हैं। और इसके अलावा देखिए, इन्होंने अपनी कंट्री के लिए इतना कुछ किया है, कभी भी इन्होंने अपने बारे में नहीं सोचा है। और एक ऐसा इंसान जो हमेशा अपने से बढ़कर अपनी कंट्री को समझे, अपने परिवार से ज़्यादा बढ़कर अपने देशवासियों के बारे में सोचे, ऐसे इंसान को देखिए याद रखना तो बनता ही बनता है। और जो भी इंसान आज तक हमारी कंट्री में या फिर आप लोग ऑल ओवर वर्ल्ड में बोलिए पैदा हुआ है, अगर उसने कुछ ऐसा किया है जो कि अपने बारे में न सोचकर ज़्यादा से ज़्यादा सोसाइटी के बारे में सोचा है, देखिए हर एक इंसान के बारे में आप लोग कुछ ना कुछ जानना चाहिए। ऐसे इंसानों से हमको इतना कुछ सीखने को मिलता है कि हम अपनी लाइफ को एक डायरेक्शन दे सकते हैं इनके जीवन से कुछ सीखकर। तो अगर आप लोगों को कभी भी किसी ऐसी पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ने का मन करे तो आप लोगों को हमेशा पढ़ना चाहिए और जानना चाहिए कि किस तरीके से उन्होंने अपनी लाइफ को एक अच्छी डायरेक्शन दी। क्योंकि देखिए पैदा हर एक इंसान एक ही जैसे से होता है, पर लेकिन किस तरीके से यहाँ पर आने के बाद में अपनी लाइफ को जीकर जाना, किस तरीके से एक तरीके से आप लोग मूवी देखते हैं ना, मूवी में जाते हैं और फिर लास्ट में जब निकल कर आते हैं तो आप लोग देखते हैं कैसी मूवी रही। तो ये एक मूवी ही चल रही है यहाँ पर हमारी जिंदगी की। लास्ट में जब यहाँ से जा रहे होंगे हम लोग, तो हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि क्या रियली में हम लोगों ने कुछ अच्छा काम किया है, तो उस टाइम पर हम लोग अपने आप से ही नजरें मिला सके खुद से, तो वही होगी असली जिंदगी। अगर हम लोग को लगेगा कि हाँ यार कुछ अच्छा करके जा रहे हैं, तो उस टाइम पर हम लोग आखिरी सांस भी जिस टाइम पर ले रहे होंगे तो हमको एक कंफर्टेबल जोन में ला के रखेगी कि हाँ कुछ यार करके जा रहे हैं। पर लेकिन वो तभी पॉसिबल होगा जब अपने बारे में न सोचकर हम दूसरा सोसाइटी के बारे में भी सोचें। तो कुछ ऐसे ही थे हमारे Atal Bihari Vajpayee जी। कुछ बातें जान लेते हैं इनके बारे में। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा 25 दिसंबर को इनका जन्म हुआ था और हमारी कंट्री में यहाँ पर एक डे भी इनके रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग उसका नाम बता सकते हैं कौन सा दिन यहाँ पर इनके जन्मदिन के उपलक्ष्य में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। और जो अभी इनकी जो डेथ हुई है अभी 16 अगस्त को हुई। ये 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं हमारी कंट्री के। हालांकि स्टार्टिंग वाला जो फेज था वो ज्यादा लंबा नहीं था, कुछ दिनों का था, पर लेकिन जो लास्ट वाला फेज था वो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे जो कांग्रेस के बाद में ऐसा कोई दूसरी गैर दल का प्राइम मिनिस्टर बना और जो पूरा टर्म यहाँ पर कंप्लीट करके गया। तो first prime minister of India थे, कौन थे? Atal Bihari Vajpayee जी। भारत रत्न से इनको नवाजा गया 2014 में। इसके अलावा ये लगभग 4 डिकेड यानी कि 40 सालों तक ये लगभग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे। और आप लोगों को देखने को मिलेगा, ऐसी बात नहीं है कि लोकसभा में ही रहे, ये राज्यसभा में भी इन्होंने अपना कार्यकाल यहाँ पर दिखाया आप लोगों को 2 टर्म के लिए। तो देखिए कोई इंसान इतने लंबे समय तक पार्लियामेंट में बना हुआ है तो कुछ तो अच्छा होगा, कुछ तो खासियत होगी उस इंसान के अंदर, क्योंकि जनता ने हमेशा पलकों पर बैठा के रखा है। इसीलिए बैठा के रखा है क्योंकि इन्होंने भी हमेशा जनता के दिल में अपनी जगह बनाकर रखी है, क्योंकि हमेशा जनता के लिए जिया करते थे ये।
अब बात करते हैं छोटी छोटी मगर मोटी बातें, यानी कि कुछ इंपॉर्टेंट और शॉर्ट न्यूज के बारे में। जो फर्स्ट न्यूज है आप लोगों के सामने ये है यहाँ पर मक्का के बारे में। तो जो इंडियन हज यात्री थे मक्का में, उन्होंने इंडिपेंडेंस डे के डे पर यानी कि 15 अगस्त को यहाँ पर आप लोग देखते हैं किस तरीके से सेलिब्रेट किया। देखिए हर हिंदुस्तानी चाहे किसी भी रिलीजन क्यों ना हो, हमारे हार्ट में हमेशा अपनी कंट्री का नाम धड़कता है। तो इस तरीके से आप लोग देखते हैं मक्का के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए मक्का कहाँ पर पड़ता है। ये सऊदी अरेबिया में, वेस्टर्न सऊदी अरेबिया में एक डेजर्ट वैली है, वहां पर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा और इस्लाम धर्म के लिए काफी इंपॉर्टेंट ये सिटी मानी जाती है। नेक्स्ट आर्टिकल में भी हमारे लिए एक प्राउड मोमेंट है। आप लोग देखते हैं यहाँ पर दुबई में बुर्ज खलीफा जो कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी बिल्डिंग मानी जाती है, ये तिरंगा की आकृति में आप लोग देखते हैं इसको ढक लिया गया, यानी कि जो लाइटिंग की गई हुई हमारी कंट्री का झंडा आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा 15 अगस्त के उपलक्ष्य में। तो इसके बारे में भी आप लोग याद रख सकते हैं। यहाँ पर अगर बात करें यहाँ पर दुबई की, तो दुबई आप लोगों को लार्जेस्ट सिटी नजर आएगी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की। और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की अगर बात करें तो यहाँ पर कैपिटल आप लोगों को इसकी अबू धाबी नजर आएगी। यहाँ पर ये बुर्ज खलीफा जो कि वर्ल्ड की सबसे ऊंची बिल्डिंग मानी जाती है। अगर लोकेशन आप लोग देखना चाहे तो आप लोग लोकेशन देख सकते हैं। यहाँ पर ये हो गया यूएई, ये हो गया हमारा प्यारा इंडिया। यहाँ से आप लोग देखेंगे यहाँ पर ये हो गया यूएई। थोड़ा और जूम करके अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं पर्शियन गल्फ और यहाँ पर हो गया गल्फ ऑफ ओमन। यहाँ पर आप लोग यूएई देख सकते हैं और ये हो गया यहाँ पर दुबई, ठीक है, बिल्कुल कोस्टल एरिया यहाँ पर आप लोगों को नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये बुर्ज खलीफा। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है यहाँ पर प्रगवे से। तो प्रगवे के नए अभी प्रेसिडेंट चुनकर आए जिनका नाम है मारियो अब्डो बेनतीज। इनका नाम आप लोग देखते हैं यहाँ पर, क्योंकि अभी जो यहाँ पर असिस्टेंट कमांडेंट का एग्जाम हुआ था वहां पर प्राइम मिनिस्टर और कई कंट्री के लीडर पूछे गए थे, तो डायरेक्ट नाम भी वहां पर पूछे जा रहे थे। प्रगवे की आप लोग लोकेशन देख सकते हैं, ये है साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका में आप लोग को एक लैंड लॉक कंट्री यहाँ पर नजर आएगी। ये देख सकते हैं बिल्कुल बीचों बीच, थोड़ा जूम करके और देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये एक लैंड लॉक कंट्री है, ठीक है। यहाँ पर पर्टिकुलर एरिया ये देख सकते हैं, इधर हो गया बोलिविया, इधर आप लोगों को ब्राजील नजर आएगा, नीचे आप लोग अर्जेंटीना देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये बीचों बीच आप लोगों को नजर आएगा प्रगवे। अगर प्रगवे के बारे में आप लोग बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को ये बताना है कि प्रगवे की कैपिटल क्या है और प्रगवे की करेंसी क्या है। तो इतना आप लोगों को बताना है थोड़ा सा, फिर कल इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन एक और यहाँ पर दुखद घटना है। यहाँ पर बात की जा रही है फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर टीम के कैप्टन अजीत वाडेकर, इनका भी निधन हो गया 77 साल की उम्र में। तो इनका भी नाम आप लोग याद रख सकते हैं, क्योंकि देखिए कई बार क्वेश्चन भी पूछ ले जाते हैं कि हाँ पर्सन स्पेसिफिक से जो न्यूज आती है पूछ लिया जाता है कि पर्टिकुलर पर्सन किस फील्ड से रिलेटेड था। तो बहुत कुछ करके गए ये हमारी कंट्री के लिए, तो आप लोग याद रख सकते हैं इनके बारे में भी। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों के सामने है बात की जा रही है हमारी कंट्री में सबसे क्लीन जो रेलवे स्टेशन है उसके बारे में। तो जोधपुर यहाँ पर टॉप रैंकिंग पर आया हमारी कंट्री में, जो latest अभी क्लीनलीनेस असेसमेंट किया गया स्वच्छ यहाँ पर रेल स्वच्छ भारत। तो यहाँ पर ये अभी इसके द्वारा यहाँ पर देखा गया कि हमारी कंट्री में कौन सा स्टेशन सबसे ज्यादा क्लीन है। तो यहाँ पर जोधपुर का आप लोग नाम याद रखते हैं, सेकंड जयपुर आप लोगों को देखने को मिलेगा, थर्ड तिरुपति आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनके बारे में आप लोग याद रखिएगा क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। हालांकि जो हमारी क्वेश्चन की वीडियो आती है शाम को, उसमें भी मैं आप लोगों को ये डिस्कस कर चुका हूँ क्वेश्चन इससे रिलेटेड, तो प्रैक्टिस भी आप लोग थोड़ा साथ में करते रहिए ताकि क्वेश्चन आप लोग अच्छे से अटेम्प्ट कर सकें।
नेक्स्ट मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछे थे जिनका आंसर आप लोगों ने काफी शानदार तरीके से दिया। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था मैंने कि जो रसिया है, जो वर्ल्ड में काफी बड़ी कंट्री आप लोग देखते हैं, अगर एरिया वाइज आप लोग देखेंगे तो लार्जेस्ट कंट्री आप लोगों की नजर आएगी। तो इसको जो डिवाइड करता है वो कौन सा माउंटेन है जो कि इसको यूरोप और एशिया के अंदर डिवाइड करता है, तो ये यूराल माउंटेन। याद रखिएगा, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। कॉमनवेल्थ गेम 2018 आप लोगों को गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिले, तो ये भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। अमूल की फुल फॉर्म पूछी थी मैंने, आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। यहाँ पर है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर आप लोगों को न्यू दिल्ली में नजर आएगा। ब्रिक की जो फॉरेन मिनिस्टर की अभी मीटिंग हुई थी जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में, वहां पर जो थीम थी ये थी collaboration for inclusive growth and share prosperity in the fourth industrial revolution. इसके अलावा ये मैंने आप लोगों को बताया था, आप लोग जाकर ये लेक्चर भी देख सकते हैं ज्वाइंट सिटिंग वाला 108, यहाँ पर आर्टिकल 108 के तहत आप लोगों को ज्वाइंट सिटिंग देखने को मिलती है, जिसके तहत यहाँ पर हमारी राज्यसभा और लोकसभा यानी कि अपर हाउस और लोअर हाउस दोनों एक साथ में मिलकर यहाँ पर वोटिंग करते हैं किसी भी पर्टिकुलर ऑर्डिनरी बिल को पास करने के लिए। मनी बिल और इसके अलावा यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल को इसमें नहीं रखा जाता है, ये बात आप लोग याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मैंने ऑस्ट्रेलिया के पार्ट आप लोगों से पूछे तो आप लोग देखते हैं यहाँ पर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर आप लोग देखते हैं नॉर्दर्न टेरिटरी, इसके अलावा क्वींसलैंड, साउथ ऑस्ट्रेलिया, ये हो गया न्यू साउथ वेल्स, यहाँ पर आप लोगों को विक्टोरिया देखने को मिलेगा। और इसके अलावा यहाँ पर ये आइलैंड आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये तास्मानिया, ठीक है। अगर आप लोग इसको मैप में भी देखना चाहते हैं तो आप लोग देखते हैं ताकि आप लोग अच्छे से इसको कनेक्ट कर सकें। ये आप लोग इधर को जाकर आप लोग को देखने को मिलेगा ये पर्टिकुलर एरिया, ठीक है। तो इंडियन ओशन में आप लोग देखते हैं यहाँ पर इंडियन ओशन हो गया। थोड़ा सा आप लोग इसको जूम करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर कोरल रीफ कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो जो great barrier reef, coral reef आप लोगों को नजर आएगा तो वो आप लोगों को इधर ही जहाँ पर क्वींसलैंड है इसके इधर आप लोगों को नजर आएगा। तो ये कई बार आप लोगों से क्वेश्चन बन जाता है, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। तो ये है पर्टिकुलर एरिया। तासमान यहाँ पर देख सकते हैं, तासमान सी आप लोगों को नीचे नजर आएगा, जो तासमान आइलैंड है इसके नीचे इधर देख सकते हैं, ठीक है। बाकी ऊपर जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर तिमोर सी देखने को मिलेगा। तो ये कुछ एरिया है जो आप लोग इसके बारे में हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब नजर डालते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन पे जो कि है नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज। तो देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। फर्स्ट आर्टिकल यहाँ पर निकल के आ रहा है, ये आ रहा है क्विट इंडिया मूवमेंट से। हालांकि मैं इसको पहले पढ़ा चुका हूं, पर लेकिन एक बच्चे ने कमेंट किया कि सर एक बार फिर से इसको बता दीजिए, तो एक बार आप लोग जरा सा नजर डाल लीजिए। और इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, 76 एनिवर्सरी अभी आप लोगों को देखने को मिली इसकी 8 अगस्त 2018 में। देखिए क्विट इंडिया का मतलब है कि भारत छोड़ो, तो भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया था यहाँ पर अगस्त में, इसीलिए इसका नाम एक और रखा जाता है जिसको बोलते हैं हम लोग अगस्त क्रांति के नाम से भी इसको पुकारा जाता है। तो महात्मा गांधी जी जिनको फादर ऑफ नेशन भी हम लोग पुकारते हैं, इन्होंने नारा दिया था डू और डाई, यानी कि करो और मरो। अब या तो करो या फिर मरो, यानी कि अब इनको कम से कम इतना विश्वास हो गया था कि हमारी कंट्री में अब जो है हमारी कंट्री के जो सिटीजन है वो अपनी गवर्नमेंट खुद चला सकते हैं। यानी कि अब सिचुएशन ऐसी है कि ये सही टाइम है हमारी कंट्री में ये नारा देने का कि भैया अब यहाँ से अंग्रेजों को आप लोग मार के भगाओ। आप लोग देख सकते हैं उस टाइम पर जब यहाँ पर क्विट इंडिया मूवमेंट चलाया गया उस टाइम पर <coughs> सॉरी वर्ल्ड वार भी चल रहा था। तो उस टाइम पर आप लोगों के सामने सिचुएशन ये थी कि एक साइड में तो अंग्रेजों को वर्ल्ड वार में जूझना पड़ रहा था और दूसरी साइड में हमारे हाथ में ये अपॉर्चुनिटी थी कि अब यहाँ पर हम लोग इनके साथ में इनके साथ में कोऑपरेट न करके अब इनको यहाँ से भगाओ। तो उसी टाइम पर ये मूवमेंट लॉन्च किया गया जिसको अगस्त क्रांति, अगस्त मूवमेंट या भारत छोड़ो आंदोलन के नाम से, किसी भी नाम से अगर आप लोगों को याद रख सके याद रखिएगा, क्योंकि अलग अलग नाम से क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार कि पूछ लेंगे कि अगस्त क्रांति क्या थी, भारत छोड़ो आंदोलन क्या था, अगस्त मूवमेंट क्या था, तो सारे इसी के नाम है घुमा फिरा के, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग इतना याद रखिएगा। जो स्टार्ट किया गया था यहाँ पर कांग्रेस, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के द्वारा, ये महात्मा गांधी जी के द्वारा 8 अगस्त को बोला था यहाँ पर कि हाँ इसको हम लोगों को स्टार्ट करना है, और बॉम्बे से इसको लॉन्च किया गया था। तो उस टाइम पर देखिए एक इतने लार्जेस्ट लेवल पर हमारी कंट्री में हर एक लेवल पर आप लोग देखते हैं इतने इस तरीके की लहर दौड़ गई कि हाँ हर एक इंसान अब चाह रहा था कि हाँ बस अंग्रेजों के चंगुल से हम लोगों को आजाद होना है। तो सीधा सीधा मतलब यहाँ पर यह था कि किस तरीके से हम लोग जो अंग्रेज हैं उनको नेगोशिएशन टेबल पर ला सकते हैं और उनको बोले कि भैया अब हम अपनी कंट्री अपने आप संभाल सकते हैं, बहुत दिन हो गया आप लोगों ने कंट्री को संभालते संभालते, अब ये हमारी बागडोर हमारे हाथ में दे दीजिए ताकि हम अपनी कंट्री को अपनी सही से अपने हिसाब से डायरेक्शन दे सकें। तो यही नेगोशिएशन करने के लिए बहुत बड़ा रोल निभाया गया यहाँ पर क्विट इंडिया मूवमेंट का, क्योंकि उस टाइम पर जब ये लॉन्च किया गया फिर बात में यह बोला गया कि देखिए अब अंग्रेजों के हाथ में कोई रास्ता बचा ही नहीं था, यानी कि अब उनको घुटने टेकने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा था। इतने लार्ज स्केल पर यहाँ पर एक तरीके से आप लोग देखते हैं अनरेस्ट हमारी सोसाइटी में फैल गया था। हर एक इंसान यार 200 सालों तक रूल किया गया लगभग अंग्रेजों के द्वारा, अब हर एक इंसान त्राहिमाम यहाँ पर बोल चुका था। तो काफी बड़ा हिस्ट्री में इंपैक्ट है यहाँ पर क्विट इंडिया मूवमेंट का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है, काफी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है। बोला जा रहा है कि जो एनआरआई है यानी कि नॉन रेजिडेंट इंडिया है, जो नॉन रेजिडेंट इंडियन है, जो इंडिया में नहीं रहते हैं, उनको यहाँ पर आरटीआई के थ्रू, जिसको बोलते हैं राइट टू इन्फॉर्मेशन, यानी कि अगर वो चाहते हैं इन्फॉर्मेशन लेना हमारी गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट के बारे में या किसी भी वर्क के बारे में, तो उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कराई जाएगी। और ये जो यहाँ पर लॉ है ये ओनली अवेलेबल है हमारी कंट्री के सिटीजन के लिए, तो ओनली सिटीजन के लिए बोला गया है। आरटीआई के बारे में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि आरटीआई कब यहाँ पर प्रोविजन आप लोगों को देखने को मिलेगा, पिक्चर में आए थे और कब इनको इंप्लीमेंट किया गया था, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। यानी कि पार्लियामेंट ने कब पास किया था, 15 जून 2005 में पास किया था, और कब ये फोर्स में आया था, 12 अक्टूबर 2005 में ये फोर्स में आया था। तो यहाँ पर ओनली सिटीजन को एलिजिबल मांगा गया है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है यूपी पीसीएस में और राजस्थान पीसीएस में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कब यहाँ पर पार्लियामेंट ने इसको पास किया था, डेट तक पूछी गई थी यहाँ पर, ठीक है। तो क्वेश्चन पेपर देख रहा था मैं, तो आप लोग थोड़ा याद रखिएगा, ये कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं इससे। तो सीधा सीधा ये है कि देखिए अगर आज की डेट में कोई बाहर कंट्री से रह रहा है तो हमारी कंट्री के सिटीजन जो हमारी कंट्री में रह रहे हैं, हमारी कंट्री में सारा काम कर रहे हैं अंदर ही इंटरनल कंट्री में, तो इन्फॉर्मेशन उन्हीं के लिए यहाँ पर प्रोवाइड करानी चाहिए, ना कि यहाँ पर दूसरे जो बाहर रह रहे हैं लोग उनके लिए भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करानी चाहिए, क्योंकि असलियत में जो इंपैक्ट है उन्हीं के ऊपर पड़ता है जो हमारी कंट्री में रह रहे हैं। तो इसीलिए बोला गया कि बाहर का जो पर्सन है कंट्री से जो बाहर रह रहा है उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कराई जाएगी और सिटीजन को ही यहाँ पर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएगी। तो पूछा जा सकता है कि अभी क्या चेंज किया गया latest यहाँ पर आरटीआई के एक्ट में, तो यहाँ पर ये देखने को मिलेगा कि ओनली सिटीजन, ठीक है ना, एनआरआई भी यहाँ पर नहीं है जिनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाए।
नेक्स्ट बात की जा रही है नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स के बारे में। डिजास्टर का मतलब होता है कोई भी बड़ी आपदा, यानी कि किस तरीके से अगर कोई आपदा आती है, यानी कि साइक्लोन आता है या फिर कोई बाढ़ आती है, किसी भी तरीके से कहीं पर कोई सूखा पड़ता है, तो उसके साथ में कैसे उसके साथ में निपटा जाए, तो उसके लिए एक फोर्स तैयार की जाती है जिसको NDRF भी बोला जाता है। तो उसकी जो NDRF जो हमारी कंट्री में है उसकी बोला जा रहा है कि और एडिशनल 4 बटालियन बढ़ाने की बात की जा रही है, यानी कि जो अभी फोर्स है यहाँ पर उसको और ज्यादा स्ट्रेंथन करने की बात की जा रही है। 4 नई बटालियन यहाँ पर बढ़ाने की बात की जा रही है। ये बटालियन कहाँ कहाँ पर प्लेस की जाएगी? जम्मू और कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली, ठीक है, जो कि नेशनल कैपिटल रीजन आप लोग बोल सकते हैं, कंप्लीट दिल्ली, यानी कि यूपी का भी रीजन आएगा, हरियाणा का भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, राजस्थान का भी, जो NCR वाला रीजन है उसके लिए 4th battalion होगी। तो क्वेश्चन बन सकता है कि जो अभी 4 बटालियन बढ़ाने की बात की गई है वो किस किस रीजन के लिए है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। बाकी ऑब्जेक्टिव यही है एडिशनल कराने का, ताकि देखिए ज्यादा से ज्यादा व्यू रखा जा सके, अगर कहीं पर कोई प्रॉब्लम निकल कर आ रही है तो उसका सोल्यूशन निकाला जा सके। जो 4 बटालियन है, 2 बटालियन यहाँ पर आप लोगों को इंडन, ये है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस से निकलेगी, एक बटालियन आप लोगों को आसाम राइफल से और एक बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स से यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में आप लोगों को नजर आएगा। जब भी कहीं पर भी कोई किसी तरीके की कंडीशन खराब होती है वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसको स्टैब्लिश किया गया था 2006 में, और किसके हिसाब से, यह है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005, यानी कि कहने का मतलब यह है जो स्टैट्यूटरी एक्ट है इसके हिसाब से यहाँ पर इसको पास करके एक डिजास्टर मैंने यहाँ पर डिजास्टर नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स force बनाई गई थी, ताकि अगर कहीं पर कोई भी डिजास्टर होता है तो वहां पर ही जाके रिस्पॉन्ड कर सके, एकदम वहां पर उसका सोल्यूशन निकाल सके, या फिर जो भी आपदा वहां पर हो रही है उसका जो इंपैक्ट है वो कम किया जा सके। तो इसीलिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा 4 और नहीं यहाँ पर अगर निकल के आती है बटालियन तो और अच्छे से हम लोग क्या करेंगे, उसको सिचुएशन को कंट्रोल कर पाएंगे फ्यूचर में। कुछ नजर डालते हैं स्टेट और यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड जो न्यूज है यहाँ पर। तो फर्स्ट न्यूज आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये है यहाँ पर परंपरा सीरीज की बात की जा रही है। 22वां एडिशन परंपरा सीरीज का आप लोगों को national festival of music and the dance festival, ये कहां पर हुआ, ये आप लोगों को यह है कामिनी ऑडिटोरियम न्यू दिल्ली में। तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला। एम क्या है प्लेटफॉर्म का, जो यंग टैलेंट है उनको किस तरीके से यहाँ पर एक इंडियन और आर्ट और कल्चर में ढाला जा सकता है। ऑर्गेनाइज किया गया यहाँ पर यह नाट्य तारांगनी, ठीक है, जिसके द्वारा यहाँ पर लीड किया गया। यहाँ पर आप लोग देखते हैं पद्म भूषण अवार्डी, यह है Kuchipudi couple Raja and the Radha Reddy. तो ये याद रख सकते हैं इनको आप लोग देखते हैं पद्म भूषण भी मिल चुका है। हमारी कंट्री में जो अवार्ड होते हैं वो 4 कैटेगरी में जिनको डिवाइड किया गया ढंग से आप लोग याद रख सकते हैं। सबसे ऊपर आता है भारत रत्न, ठीक, सबसे ऊपर आता है भारत रत्न, फिर होता है पद्म विभूषण, फिर आता है पद्म भूषण, और सबसे यहां पर आता है फिर सबसे नीचे कौन सा आता है, ये आता है पद्मश्री, ठीक है। तो 4 कैटेगरी में यहाँ पर ये अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं हमारी कंट्री में। इनको कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि इनको सीरीज में लगाइए, नीचे से ऊपर नाम या फिर ऊपर से नीचे नाम लगाने के लिए आता है, तो हल्का सा आइडिया भी इनके बारे में आप लोग रखेंगे तो काफी क्वेश्चन आप लोग कई सारे सोल्व कर पाएंगे।
नेक्स्ट नजर डालते हैं थोड़ा इकोनॉमी के ऊपर। तो जो न्यूज निकल के आ रही है यहाँ पर आ रही है पेपल के बारे में। तो पेपल यहाँ पर बोला जा रहा है फास्टर, सेफर एंड कन्वीनियंट जो पेमेंट एक्सपेरिमेंट यहाँ पर बोला जा रहा है, जिस तरीके से आप लोग पेमेंट करते हैं कहीं पर एक डिजिटल तरीके का प्लेटफॉर्म है यहाँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर अभी न्यूज में क्या है, क्योंकि पार्टनरशिप करने की बात की जा रही है पेपल के द्वारा किसके साथ में, HDFC bank के साथ में, ताकि ऑफर किया जा सके यहाँ पर फास्टर, सेफ और कन्वीनियंट पेमेंट सिस्टम एक्सपीरियंस जो बैंक के पास में कार्ड होल्डर है उनसे कनेक्ट किया जा सके। यानी ये कहने का मतलब ये है शानदार तरीके से एक मतलब जो ट्रांजेक्शन है, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन है, उसको और अच्छे तरीके से किया जा सके। तो दोनों यहाँ पर मिलकर काम करेंगे HDFC और पेपल, और इसी के साथ में यहाँ पर अकाउंट जो होगा कंज्यूमर आसानी से यहाँ पर अकाउंट खोल पाएंगे। और किस तरीके से दोनों के पास में एक अपॉर्चुनिटी होती है। देखिए अगर कोई दो पर्सन मिलकर साथ में काम करते हैं ना, तो उससे क्या होता है, अगर दोनों प्रोग्रेसिव हैं तो एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिलता है। हालांकि एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आप लोग बोल सकते हैं देखने को मिलेगा अगर दोनों प्रोग्रेसिव हैं। अगर दोनों आप लोगों को रिग्रेसिव नजर आएंगे तो फिर नेगेटिव डायरेक्शन में जाता हुआ नजर आएगा। एक अच्छे से काम कर रहा है, एक नहीं कर रहा है, तो दूसरा खींच खींच कर ऊपर लेके जाएगा। तो कहने का मतलब ये अगर दोनों ही प्रोग्रेसिव हैं तो फिर शानदार तरीके से बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो इसी तरीके से दोनों ने सोचा कि मिलकर काम किया जाए, दोनों ही अच्छे से काम कर रहे हैं ऑलरेडी अपने अपने फील्ड में, अगर मिलकर काम करेंगे तो और शानदार तरीके से यहाँ पर डिजिटल पेमेंट सिस्टम को डेवलप किया जा सकेगा। तो इसी के बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। आप लोगों को ये बताना है कि ये पेपल जो है किस कंट्री से यहाँ पर बिलोंग करता है और कब इसको बनाया गया था, ठीक है। तो ये है आप लोग एक क्वेश्चन, आप लोग बताए, कल फिर इसका आंसर मैं आप लोगों को दूंगा। थोड़ा नजर डालते हैं स्पोर्ट की न्यूज के ऊपर। जो फर्स्ट न्यूज निकल कर आ रही है ये भी यहाँ पर एक दुखद घटना है। बात की जा रही है जेरोड ले के बारे में। तो ये ऑस्ट्रेलियन प्रोफेशनल गोल्फर थे जिनकी अभी डेथ हो गई है। और सबसे दुखद घटना यह है कि एज में जो इनकी डेथ हुई है 36 की एज में, यानी कि अभी बहुत ही नवयुवक आप लोग बोल सकते हैं ये थे, और कैंसर की वजह से इनकी डेथ हुई है। और ये फर्स्ट टाइम नहीं था इनको, 17 की एज में भी इनको कैंसर हुआ था, पर उस टाइम पर कीमोथेरेपी की वजह से इनकी जान बच गई थी। पर लेकिन फिर से यहाँ पर ये देखने को मिला, उस टाइम पर ये 9 महीने तक बेड पर रहे थे। पर लेकिन देखिए पर्सन के लिए अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन अगर प्लेयर है तो उसके लिए काफी आप लोग बोल सकते हैं कि जद्दोजहद वाला काम होता है। अगर किसी तरीके से बीमार हो जाता है फिर से अपने आप को फिट करके उस लेवल पे लेके आना कि वर्ल्ड लेवल पर किसी भी गेम को खेला जा सके, तो ये कोई आसान काम नहीं होता है। पर लेकिन इसके लिए एक बहुत ही अच्छी will power की जरूरत होती है, तो वो कहीं ना कहीं इनके अंदर थी, जिसकी वजह से यहाँ पर फिर से ग्राउंड में आए और फिर से इन्होंने खेलना स्टार्ट किया। तो प्रोफेशनल ऑस्ट्रेलियन गोल्फर थे, तो इनका नाम आप लोग याद रखते हैं, अगर कोई क्वेश्चन पूछे तो आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट बात की जा रही है एशियन गेम के बारे में, जो कि 2018 के एशियन गेम होने वाले ही होने वाले जकार्ता इंडोनेशिया में, और दो सिटीज में मेनली ये खेले जाएंगे यहाँ पर, जकार्ता में और इसके अलावा पेलमबोंग में, ठीक है। तो दोनों के नाम आप लोग याद रखते हैं। टाइम पीरियड रहेगा यहाँ पर 18 अगस्त से स्टार्ट होंगे और 2 सितंबर तक चलने वाले हैं। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन क्या है, नीरज चोपड़ा याद रखिएगा, पहले भी एक बार आप लोगों को डिस्कस कर चुका हूं। नीरज चोपड़ा यहाँ पर हमारी कंट्री के फ्लैग बियरर यहाँ पर होने वाले हैं इस गेम के तहत। ये गेम आप लोग यहाँ पर जो नजर आएंगे इसका 18वां एडिशन है। देखिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कैसे आप लोग याद रख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। 2018 में हो रहे हैं, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात ये 18 अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। तीसरी बात क्या है, 18वें गेम है ये, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इनको याद रखिएगा। तो तीनों 18 18 हैं, इस तरीके से आप लोग थोड़ा सा इनके बारे में कनेक्शन अपना बना सकते हैं।
और जो ये अनाउंसमेंट किया गया यहाँ पर, ये किया गया इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के द्वारा कि ये फ्लैग बीयरर यहाँ पर रहने वाले हैं। क्यों? क्योंकि इनको गोल्ड मेडल मिला था कॉमनवेल्थ गेम में 2018 में, जो कि गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में हुए, जिसके बारे में हम लोगों ने लेक्चर के स्टार्टिंग में डिस्कस किया था। ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रख सकते हैं। अब नजर डालते हैं वन लाइनर पोर्शन के ऊपर, ये काफी इंपॉर्टेंट होता है। अगर कोई आसपास में आप लोग का एग्जाम आ रहा है तो उसके लिए एक रिवीजन का पॉइंट आप लोग इसको बोल सकते हैं। इसराइल एक ऐसी कंट्री बनी है अभी जिसने यहाँ पर बोला है कि ज्यूस ओनली, यहाँ पर उनको राइट रहेगा सेल्फ डिटर्मिनेशन का, यानी कि ज्यूस की कंट्री एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं। अब इसराइल को जो माइनॉरिटी है कहीं ना कहीं एक तरीके से उनको नेग्लेक्ट कर दिया गया है इसराइल के द्वारा। म्यांमार की बात निकल कर आ रही है, म्यांमार ने ज्वाइन किया है अभी international solar alliance, only organisation है यहाँ पर वर्ल्ड में जिसका हेडक्वार्टर आप लोगों को इंडिया में नजर आएगा। तो यहाँ पर 68वां मेंबर बन गया है सिग्नेटरी फ्रेमवर्क के तहत यहाँ पर म्यांमार, यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस जिसका हेडक्वार्टर इंडिया में आप लोगों को गुरुग्राम में नजर आएगा, म्यांमार यहाँ पर इसका पार्टनर बन गया, अब पार्ट यहाँ पर बन गया है। नेक्स्ट जो बात निकल कर आ रही है multinational large force employment warfare exercise जिसका नाम था पिच ब्लैक, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। पिच ब्लैक अभी आप लोगों को देखने को मिला, यहाँ पर ये होस्ट की गई रॉयल ऑस्ट्रेलियन आर्मी के द्वारा ऑस्ट्रेलिया में, इंडिया भी इसका पार्ट था तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है, हल्का सा आइडिया रख सकते हैं आप लोग। यूनाइटेड किंगडम यूके ने टॉप किया है यहाँ पर जो सॉफ्ट नेशन की रैंक होती है उसमें, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। आप लोगों से कोई पूछे कि किस कंट्री ने टॉप किया है तो ये यूनाइटेड किंगडम। इसके अलावा यूएन मेंबर अभी बात किया गया आइसलैंड, आइसलैंड को यहाँ पर जो सीट दी गई है ये दी गई है ह्यूमन राइट काउंसिल की। आखिर कहां से ह्यूमन राइट काउंसिल की सीट खाली हो गई? देखिए अभी यूएसए ने यहाँ पर ह्यूमन राइट काउंसिल से अपना एक तरीके से बोल सकते हैं कि उसको छोड़ दिया था, तो वहां पर यह बोल सकते हैं आप लोग उसको <laughs> जैसे बच्चे को रेस्टिकेट करते हैं तो उसको रेस्टिकेट कर दिया था। आखिर क्यों? हालांकि छोड़ा था, रेस्टिकेट नहीं किया था, इसलिए छोड़ा था क्योंकि इसराइल की जो नई कैपिटल बनाई गई थी, अभी आप लोगों को देखने को मिला इसराइल की नई कैपिटल ट्रांसफर की गई, जो पहले तल अवीव में थी, अब बोला गया जेरूसलम में रहेगी। तो जेरूसलम में जो इसराइल कैपिटल बोली गई है उसकी वजह से यहाँ पर इनको क्रिटिसाइज किया गया और बोला गया कि वहां पर इतने ज्यादा ह्यूमन राइट का हनन हो रहा है, इसराइल जो फोर्स है बार बार यहाँ पर पैलेस्टीन के लोगों पर गोली चलाती है, आप लोग फिर भी ऐसी बातें कर रहे हैं। तो यहाँ पर बोला डोनाल्ड ट्रंप जी के द्वारा बोला गया कि जो यहाँ पर जो ह्यूमन राइट काउंसिल है ये एक तरीके से फेवर की बात नहीं करती है, हमेशा नेगेटिव बातें करती है, हमेशा आरोप लगाती रहती है, इसलिए मुझे इसके साथ में रहना ही नहीं है। तो ये इनका रवैया है। ईरान न्यूक्लियर डील पसंद नहीं आई, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट पसंद नहीं आया, तो बहुत सारी ऐसी चीजें जो इनको पसंद नहीं आती है और ये छोड़ देते हैं। चलिए जो भी है वो इनका खुद का रवैया है, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, और अगर लेना देना हुआ भी तो इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा। आगे देखते हैं, नेक्स्ट बात की जा रही है यूनाइटेड नेशन के बारे में। यूनाइटेड नेशन ने फर्स्ट टाइम फाइनलाइज किया है कि global compact for the safe, orderly और रेगुलर, और यहाँ पर रेगुलर जो माइग्रेशन होता है। देखिए कई बार आप लोगों को लोग माइग्रेट होते हुए नजर आएंगे इंटरनेशनल बॉर्डर पे, एक जगह से दूसरी जगह पर आते हैं तो कई सारे चैलेंज भी उनके वहां पर रहते हैं। किस कंट्री में जाते हैं, क्या खाना पीना रहना सोना, क्या वहाँ कहाँ पर वो करेंगे, कहाँ पर बच्चों को वहाँ पर पढ़ाई की जाएगी, किस तरीके से उनको क्या लालन पालन वहाँ पर हो सकता है, तो उनके सबके डेवलपमेंट के लिए बात की जा रही है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, तो उसके लिए कंट्रीब्यूशन की बात की जा रही है, उनके राइट की बात की जा रही है। तो काफी अच्छा स्टेप आप लोग इसको बोल सकते हैं कि ऐसे लोग जिनको एक तरीके से एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जा रहे हैं, जिस तरीके से आप लोग रोहिंग्या वाला issue देख सकते हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं वो भी बहुत बड़ा रोल आप लोगों के सामने निकल कर आता है इस चीज को ध्यान में रखते हुए। ओके, नेक्स्ट आप लोगों के सामने यहाँ पर आप लोगों को जाकर देखना है lecture number 61, difference between public bill और प्राइवेट बिल में क्या होता है, डिटेल में यहाँ पर डिस्कस किया गया है। ओके, तो इसको जाकर आप लोग जरूर देखिएगा। लेक्चर में आप लोगों का लिंक यहाँ पर भी मिल जाएगा, यहाँ पर भी मिल जाएगा और बाकी का आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो देख लेते हैं आज हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस किया। पहले हम लोगों ने जाना Atal Bihari Vajpayee जी के बारे में। तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से ये हमारी कंट्री को छोड़कर चले गए हैं, तो इनके बारे में हम लोगों ने डिटेल में जाना, तो भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। इसके बाद में हम लोगों ने जाना इंडियन हज जो यात्री हैं यहाँ पर मक्का में, उन्होंने यहाँ पर किस तरीके से 15 अगस्त को सेलिब्रेट किया। नेक्स्ट हम लोगों ने बुर्ज खलीफा के बारे में जाना। नेक्स्ट हम लोगों ने देखा यहाँ पर प्रगवे के नए जो प्रेसिडेंट चुनकर आए हैं उनके बारे में। इसके अलावा हम लोगों ने देखा फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर का जो यहाँ पर अभी डेथ हुई है उनके बारे में भी हम लोगों ने जाना। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला यह राजस्थान की जोधपुर रेलवे स्टेशन है जो को क्लीनली का जिसको यहाँ पर सबसे बड़ा क्लीननेस का यहाँ पर दर्जा दिया गया, यानी कि सबसे स्वच्छ स्टेशन इसको बोला गया है। ये क्वेश्चन के आंसर मैंने आप लोगों को दिए जो कि आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था और आप लोगों ने भी काफी शानदार तरीके से आंसर दिए, तो आप लोग ऐसे ही देते रहिए। ऑस्ट्रेलिया के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर जाना। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर जाना क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर NRI can not fill जो RTI है तो वो उनको यहाँ पर अलाउ नहीं किया जा रहा है, अब उसको बारे में जाना। नेक्स्ट आप लोगों के सामने नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स जिसको NDRF बोलते हैं उसकी नई 4 बटालियन बनाने की बात की गई है, तो इंपॉर्टेंट है, याद रख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखने को मिला आप लोगों को परंपरा सीरीज के बारे में हम लोगों ने जाना जो कि दिल्ली में आप लोगों को देखने को मिलेगी। Next safe faster and convenient payment experience की बात की जा रही है, HDFC और पेपल दोनों मिलकर काम करने की बात कर रहे हैं एक दूसरे के साथ में। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला ये है यहाँ पर है जॉर्ड ले, तो यहाँ पर इनका अभी डेथ हुआ, इनका अभी निधन हुआ है यहाँ पर, ये गोल्फर थे ऑस्ट्रेलिया के। नेक्स्ट आप लोग यहाँ पर देखने को मिला ये था नीरज चोपड़ा जिनको फ्लैग बियरर बना जा रहा है 2018 के जो एशियन गेम होने वाला है जकार्ता इंडोनेशिया में। नेक्स्ट हम लोगों ने जाना यहाँ पर वन लाइनर काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखते हैं। और इसके अलावा ये था आप लोगों का पॉलिटी का रिवीजन जो कि आप लोग देखिएगा जरूर। ओके, बाकी देखिए आप लोगों को सारे लिंक जो भी यहाँ पर हैं सारे नीचे मिल जाएंगे, जाकर आप लोग PDF वगैरह वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलीथीन और प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करना है। पसंद आती है तो लाइक कीजिए, आंसर जरूर दीजिए। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं कनेक्ट रहने के लिए, और आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा, बेल आइकन दबा लीजिए और चीजों को शेयर करना न भूलिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हम लोग अपनी एजुकेशन सिस्टम को पहुंचा सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।